बीवीजी कंपनी के कर्मचारियों की हड़ताल के चलते राजधानी Jaipur की चमचमाती सड़कें पिछले 3 दिनों से कचरे के ढेर में तब्दील हो गई हैं, लेकिन दोनों ही निगमों के जिम्मेदार कमिश्नर इस मामले पर चुप्पी साधे हुए हैं। क्या है पूरा मामला, देखिए इस खास रिपोर्ट में।
शहर की चमचमाती सड़कें बनी कचरागाह, सड़कों पर नजर आ रहे कचरे के बड़े बड़े ढेर। निगमों के जिम्मेदार अधिकारी साधे हुए चुप्पी। कोरोना काल में ये लापरवाही न पड़ जाए भारी। बीवीजी कंपनी के कर्मचारियों की हड़ताल के चलते राजधानी Jaipur की सड़कें अब कचरे के ढेर में तब्दील होती नजर आ रही हैं। पिछले 3 दिनों से घरों पर हुपरों के नहीं पहुंचने की वजह से लोग सड़कों पर कचरा डाल रहे हैं। ग्रेटर नगर निगम की बात करें तो बीवीजी कंपनी की वैकल्पिक व्यवस्था को लेकर कमिश्नर और मेयर आपस में उलझ गए, जिससे मामला और उल्टा हो गया। ऐसे में अब शहर की सफाई व्यवस्था राम भरोसे दिखाई दे रही है।
सफाई व्यवस्था बहुत ख़राब हो रही है, 2 दिन से कोई नहीं आ रहा है कचरा लेने के लिए। अब आप देखिए यहाँ पे कचरा मजबूरन फेंकना पड़ रहा है, क्योंकि घर में भी हम इतना सारा कचरा रख नहीं सकते हैं, आप सोचिए, क्योंकि घर में भी बदबू आती है उसकी, फिर तो हमें भी मजबूरी में यहाँ फेंकना पड़ता है। तो जो भी उनकी प्रॉब्लम्स है, हड़ताल है, वो जल्दी ख़त्म करें और इसका निवारण करवाएं। आप कोरोना ज़्यादा फैलेगा इससे, क्योंकि ये गंदगी से वायरस को और पनपने का मौका मिलता है। अभी फैल तो रहा है और ज़्यादा फैलेगा।
बीबीजी कंपनी के कर्मचारियों की हड़ताल के चलते शहर की सफाई व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है। हालात ये हैं कि अब आम जनता सड़कों पर कचरा फेंकने पर उतारू हो चुकी है। आप तस्वीर देख सकते हैं, इस वक्त हम मौजूद हैं इमली फाटक के पास, जहां की तस्वीर आप देख सकते हैं किस तरह से आम जनता ने जब कचरा है अब सड़क पर फेंकना शुरू कर दिया, क्योंकि जो घर घर हुपर आते थे हुपर हैं घर घर नहीं पहुंच रहे हैं। इसके चलते जो घर में जो कचरा जमा हुआ था वो अब सड़कों पर आ पहुंचा। हालात ये है कि आधी से ज़्यादा रोड पर कचरा है वो जमा हो चुका है। ये हालात केवल इमली फाटक के स्थान के नहीं है, बल्कि जगह जगह अब यही हालत नजर आने लगे हैं। अगर ऐसा ही रहा तो कोरोना संक्रमण के दौरान इस तरह के हालात हैं वो चिंताजनक हो सकते हैं, क्योंकि 2 दिन से लगातार बीबीजी के कंपनी के जो कर्मचारी हैं वो हड़ताल पर है। ऐसे में अब घर घर से जो कचरा उठता था वो पूरी तरह से जो व्यवस्था है वो चरमरा गई है। लिहाजा अब आम जनता है अब सड़कों पर कचरा फेंकना शुरू कर दिया, जिसके बाद ये तस्वीर आप सब देख पा रहे हैं। अगर यही हालत और कर्मचारियों की अगर लगातार हड़ताल चलती रही तो ऐसे में Jaipur शहर पूरी तरह से कचरे में तब्दील हो जाएगा।
हेरिटेज नगर निगम की बात करें तो यहां भी ग्रेटर नगर निगम जैसे हालात हैं। हड़ताल के चलते यहां भी कचरा सड़कों पर नजर आ रहा है।
पिछले 3 दिनों से बीबीजी कंपनी के कर्मचारियों की चली आ रही हड़ताल के चलते अब जयपुर शहर की सड़कें कचरे में तब्दील होती हुई नजर आ रही है। इस वक्त हम मौजूद हैं सोडाला इलाके में, जहां की तस्वीर आप देख सकते हैं कि सड़कों पर अब कचरा आ चुका है। हालत यह है कि अब जो सड़कें हैं पूरी तरह से कचरे में तब्दील हो गई है। बीबीजी कर्मचारियों की हड़ताल पिछले 3 दिन से जारी है। इसके चलते घर घर के जो कचरा संग्रहण करने वाले जो हुपर हैं वो घर घर नहीं पहुंच पा रहे, जिसकी बदौलत आज हालात ये हैं कि जयपुर शहर पूरी तरह से कचरे के ढेर में तब्दील हो चुका है। तस्वीर आप देख सकते हैं कि अब जो लोग हैं घरों से कचरा निकालकर सड़कों पर फेंकने पर उतारू हो चुके हैं। वहीं ग्रेटर निगम के अधिकारी बीबीजी कंपनी के साथ वार्ता करने की भी जद्दोजहद यहाँ पर नहीं कर पा रहे हैं। बदौलत ये है कि हालात बद से बदतर स्थिति में पहुँच चुके हैं। कल हमने आपको ग्रेटर निगम के कुछ इलाकों की तस्वीर जहां पर दिखाई थी, वहां भी पूरी तरह से कचरा है सड़कों पर नजर आ रहा है। और इस वक्त हम हेरिटेज नगर निगम के कुछ इलाकों की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, जहां पर आप तस्वीर देख सकते हैं कि पूरी तरह से कचरा है सड़कों पर पहुंच चुका है, क्योंकि 3 दिन हो चुके हैं बीबीजी कर्मचारियों की हड़ताल के, जिसके चलते आमजन एक दिन तक ठहर सकता था, लेकिन जब 3 दिन हो गए तो उन्होंने भी अपना कचरा है घर से निकालकर सीधा सड़कों पर फेंक दिए। नज़ारा दे सकते हैं। हालत यह कि यहाँ से गुजरने वाले जितने भी राहगीर हैं उनको बदबू का सामना करना पड़ रहा है। अगर बीबीजी कंपनी के कर्मचारियों की हड़ताल जल्द समाप्त की गई तो ऐसा लगता है कि ये कचरा पूरी तरह से सड़क में तब्दील हो जाएगा।
बीवीजी कंपनी के भुगतान को लेकर हाल ही में दोनों नगर निगमों की बैठक हुई थी, जिसमें ग्रेटर नगर निगम से खुद कमिश्नर शामिल हुए। इसमें कंपनी को डीजल और उनके कर्मचारियों को 50% भुगतान देने की बात हुई थी, लेकिन ग्रेटर नगर निगम मेयर ने इसका विरोध किया और कहा कि जब तक बीवीजी कंपनी की पूरी जांच नहीं हो जाती तब तक भुगतान नहीं किया जाए। इसके बाद बीवीजी कंपनी ने हड़ताल कर दी।
आर्थिक रूप से कोई जब तक उनके पास संसाधन नहीं होंगे वो काम नहीं कर सकेंगे। अभी जो निर्णय हुआ उसमें भी निर्णय ये हुआ कि उनको 3 महीने से भुगतान नहीं किया गया। साथ ही दूसरी बात आवश्यक ये भी है कि माननीय उच्च न्यायालय द्वारा भी उस कंपनी के खिलाफ कोई भी कोरेसिव एक्शन नहीं करने का निर्णय, तो माननीय उच्च न्यायालय की आदेश, हमारी प्रैक्टिकल समस्या और समस्याओं का समाधान को देखते हुए ये एक सम्यक निर्णय पूरी कमेटी द्वारा, हेरिटेज और ग्रेटर की सारे अधिकारियों की कमेटी द्वारा यह निर्णय किया गया था कि उनको 50% का अंतरिम भुगतान किया जाए ताकि वो भी अपना काम कर सकें।
बहरहाल बीवीजी कंपनी की हड़ताल के संबंध में राज्य सरकार से परामर्श लिया जा सकता है, लेकिन शहर की सड़ती सड़कें सच्चाई बयां कर रही हैं कि जिम्मेदार अधिकारियों को आमजन की तकलीफों से कोई सरोकार नहीं है। First India News के लिए जयपुर से भारत दीक्षित की रिपोर्ट।